नमस्कार दोस्तों, ओप एम्प लेक्चर सीरीज़ में आप सबका बहुत स्वागत है। इस वीडियो में OTA ही डिस्कस करेंगे, लेकिन दोस्तों आपको बता दूं कि ये वीडियो और आने वाले कुछ वीडियोस कैसे होंगे। जैसे ओप एम्प की वजह से हमने समर बनाया था, सबट्रैक्टर बनाया था, इंटीग्रेटर बनाया था, डिफरेंशिएटर बनाया था, लॉगरिथमिक एम्पलीफायर बनाए थे, ठीक ऐसे ही OTA की वजह से हम क्या-क्या बना सकते हैं वो इस वीडियो में और आने वाले वीडियोस में एक्सप्लेन होंगे। तो इस वीडियो में जो मेन फोकस है वो ये है कि आपको Voltage Amplifier बनाना है यूजिंग OTA। OTA अपने आप में Voltage Amplifier नहीं है, ये आपका ट्रांसकंडक्टेंस एम्पलीफायर होता है, लेकिन इसकी वजह से हम Voltage Amplifier भी बना सकते हैं। देखते हैं कैसे बनेगा। तो जो OTA है, OTA में क्या होता है, आपका एक डिफरेंशियल एम्पलीफायर है, चार आपके करंट मिरर सर्किट्स हैं और एक आपका वोल्टेज कंट्रोलिंग सेक्शन होता है। तो जो आपकी इनपुट है V1 और V2, वो आपकी डिफरेंशियल एम्पलीफायर्स के दो, दो ट्रांजिस्टर्स होंगे, वहाँ पे अप्लाई होंगी। डिफरेंशियल एम्पलीफायर पे इनपुट अप्लाई होंगी, अगर हम वहाँ से आउटपुट लें और आउटपुट मान लीजिए किसी लोड रेजिस्टेंस पे लें तो डेफिनेटली कोई ना कोई लोडिंग इफेक्ट जरूर रहेगा। ठीक है, लोडिंग इफेक्ट होता है दोस्तों जब आपके इम्पीडेंस मैच नहीं होते हैं तो लॉस हो जाता है। उस लोडिंग इफेक्ट को अवॉइड करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ एक वोल्टेज फॉलोवर यूज़ करते हैं। वोल्टेज फॉलोवर आपको याद होगा ओप एम्प से ही बनता है, जिसकी इनपुट वोल्टेज और आउटपुट वोल्टेज बिल्कुल सेम रहती है और उसमें कोई भी फेज डिफरेंस इन्वॉल्व नहीं होता। चलो अब Circuit ये स्टार्ट करते हैं। ये है दोस्तों आपका OTA, लिख देता हूँ OTA। ठीक है, ये इन्वर्टिंग टर्मिनल है, ये नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल है। इन्वर्टिंग टर्मिनल बेटा मैंने ग्राउंड कर रखा है, नॉन इन्वर्टिंग पे मैंने इनपुट वोल्टेज अप्लाई की है वी इन। ठीक है, VCC इसकी पॉजिटिव बाइसिंग एनर्जी है, माइनस VEE इसकी नेगेटिव बाइसिंग एनर्जी है। IC जो सेक्शन है इसको कहते हैं कंट्रोल करंट सेक्शन, जो इसके अंदर जाएगा। और यहाँ से जो करंट बाहर निकलता है वो करंट क्या होगा, वो होता है आपका आई आउट करंट। ठीक है भाई, मैं फोकस करना चाहता हूँ इस सेक्शन पे, इस आईसी का क्या मतलब है। इसका मतलब ये है कि कंट्रोलिंग सेक्शन हम तीन टाइप से एक्टिवेट कर सकते हैं। ये 3080 जो है ना, ये OTA का आईसी नंबर है। जैसे ओप एम्प का 741 होता था, ऐसे ही OTA का 3080 आईसी नंबर होता है। यहाँ ये आईसी है, ये ग्राउंड है, ये आर एक्सटर्नल कोई रेजिस्टेंस है, इसके अंदर से कोई आईसी करंट यहाँ से फ्लो करता है। ठीक है, दूसरा जो सेक्शन है वो ये हो सकता है कि ग्राउंड की बजाय यहाँ पे हम कोई कंट्रोल वोल्टेज अप्लाई करें आर एक्सटर्नल कोई रेजिस्टेंस है, इस रेजिस्टेंस के बेसिस पे इस करंट को मैं क्या करूँगा, इस वोल्टेज के बेसिस पे करंट को मैं घटा भी सकता हूँ, बढ़ा भी सकता हूँ। आईसी करंट मान लीजिए आप इंक्रीज कर देते हो तो इनडायरेक्टली OTA का जो गेन है या जो ट्रांस कंडक्टेंस है वो आपका इंक्रीज हो जाएगा। अगर वीसी डिक्रीज करोगे आईसी डिक्रीज होगा, आईसी डिक्रीज होगा तो ट्रांस कंडक्टेंस भी डिक्रीज होगा। इसका मतलब इस कंट्रोलिंग सेक्शन से किसी भी OTA के गेन को आप कांस्टेंट कर सकते हो या उसको चेंज भी कर सकते हो। तीसरी पॉसिबिलिटी है कि यहाँ जो आईसी करंट है, अगर आपने इस कंट्रोलिंग करंट को बिल्कुल कांस्टेंट बना दिया, बिल्कुल फिक्स कर दिया, तो हम ये कह सकते हैं कि उस OTA का गेन भी बिल्कुल फिक्स हो जाएगा। तो फिक्स करने के लिए क्या करेंगे, इस पिन पे, एक्चुअली यहाँ पे पिन नंबर फाइव होती है जहाँ हम इसको अप्लाई करते हैं, तो इस पिन नंबर फाइव पे हम क्या करेंगे, इस करंट को कंट्रोल करने के लिए करंट सोर्स यहाँ कनेक्ट कर देंगे। करंट सोर्स का करंट कभी चेंज नहीं होता है। तो ये था दोस्तों कंट्रोलिंग सेक्शन, जिसकी वजह से OTA का जो गेन फैक्टर है या जो ट्रांस कंडक्टेंस है वो फिक्स रहता है, या हमारी एप्लीकेशन के अकॉर्डिंग उसको घटा या बढ़ा भी सकते हैं। चलो भाई आगे आते हैं। आगे इसके बाद क्या है, इसके बाद है दोस्तों ये आपका ओप एम्प, और ओप एम्प आईसी नंबर क्या है सेवन फोर वन, और इसका आईसी नंबर क्या है थ्री जीरो एट जीरो, ठीक है। ये जो सेक्शन है इतना, ये तो आपका OTA है, और ये जो सेक्शन है यहाँ से यहाँ तक, ये आपका वोल्टेज फॉलोवर है। तो सबसे पहले आप ये देखिए जो आउटपुट है वो क्या है, आउटपुट क्या होती है OTA की, output current is proportional to, output current proportional to what, input voltage, और इनपुट वोल्टेज मतलब V positive minus V negative, V positive minus V negative, V negative already zero है, राइट। तो मैं लिखूंगा यहाँ पे वी नेगेटिव वोल्टेज तो मेरी ऑलरेडी ज़ीरो है, और वी पॉजिटिव वोल्टेज मेरी इनपुट सिग्नल है OTA के केस में, ये OTA का केस है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिखूंगा कि जो मेरा आउटपुट करंट है वो क्या है, that is proportional to input voltage. अब प्रोपोर्शनल कांस्टेंट साइन में अगर हटाऊंगा तो मुझे क्या लिखना पड़ेगा, I output that is equal to G M into V in, ठीक है। ये आपका आउटपुट करंट आ चुका है। अब देखो दोस्तों, ओप एम्प के अंदर कोई करंट नहीं जा सकता क्योंकि ओप एम्प का इंटरनल रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा होता है। तो जो भी ये आई आउट करंट है, यकीनन ये करंट आपका कहाँ जाएगा, आर एल रेजिस्टेंस से होता हुआ ग्राउंड में चला जाएगा। और अगर यहाँ से जो करंट फ्लो करेगा उस करंट को आर एल के साथ मल्टीप्लाई कर दूं तो ये पोटेंशियल ड्रॉप होगा, और वही आपका क्या है, we not. तो इसका मतलब जो we not है वो क्या है, we not बना मेरा I out current multiply with R L. तो ये आपका कितना बना, आई आउट का एक्सप्रेशन आ चुका है, that is G M V in into R L, ठीक है। तो अब इसको, ये जो कांस्टेंट है ये एक साथ लिख लीजिए, G M R L multiply with V in, ये आपका आउटपुट वोल्टेज आ चुका है यहाँ पे, ठीक है भाई। इसके बाद यही वोल्टेज यहाँ अवेलेबल है, आउटपुट वोल्टेज। अब देखो वर्चुअल ग्राउंड कॉन्सेप्ट ये कहता है कि जो वोल्टेज आपकी पॉजिटिव टर्मिनल पे अवेलेबल है ठीक वही वोल्टेज आपकी नेगेटिव टर्मिनल पे भी अवेलेबल होगी, और नेगेटिव टर्मिनल यहाँ से शॉर्ट होता हुआ आउटपुट पे चला जाएगा। इसका मतलब वी नोट यहाँ मिलेगी और यहाँ से होती हुई वो यहाँ पहुँच जाएगी। तो ये आपकी ओवरऑल आउटपुट वोल्टेज है। अब देखो Voltage amplifier कैसे बना, आउटपुट पे भी वोल्टेज है, इनपुट पे भी वोल्टेज है, और गेन कितना है। देखो output voltage divided by input voltage, V naught divided by V in कितना बना, G M into R L. तो G M multiply R L, ये आपका क्या आ गया, गेन आ गया इस Voltage amplifier का। तो इसका मतलब OTA से Voltage amplifier बनाओगे तो OTA और वोल्टेज फॉलोवर दोनों आपको यूज़ करने पड़ेंगे, तब जाके आपका कंप्लीट एक Voltage amplifier बन जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में OTA के बेसिस पे कुछ और सर्किट्स हम डिज़ाइन करेंगे। This is the end of the video. Thank you so much for watching this video.